हेलो एवरीवन, आप सभी का आईबीटीएस में मैं Roshni Gautam वेलकम करती हूँ। weekly current affairs में इम्पॉर्टेंट डेट, अपॉइंटमेंट्स, जितने भी नेशनल, इंटरनेशनल, स्टेट न्यूज़ है, हम एक बार क्विक रिवीजन करेंगे जो जाकि आपके सारे weekly current affairs आराम से हो जाए। तो और भी ऐसे इंफॉर्मेटिव या कोर्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा चल दबा सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हेलो एवरीवन, जो जो लाइव है मुझे बता दीजिए और ऑडिबल है, विजिबल है, सभी मुझे बता दीजिएगा, ओके। और जहाँ पर यहाँ पर मैं अगर सवाल पूछूँ तो आप लोग जवाब दीजिएगा। चलिए सबसे पहले हम इम्पोर्टेंट डेट्स में देखेंगे कौन-कौन है। तो C, C I S F raising day मनाया जाता है स्टूडेंट टेंथ ऑफ मार्च को, जिसका फुल फॉर्म है central industrial security force. In 1969 में स्टैब्लिश हुआ और ये one of the seven central arm force police का एक हिस्सा है और ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर आता है। इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जज मनाया जाता है। अभी हमने फिलहाल ही वुमेन्स डे मनाया है, तो ये वुमेन्स जज डे है जो कि women's in justice and women for justice ये, आ, जो है स्कीम्स है। यहाँ पर Miss World, Miss World Krystyna Pliskova बनी है जो कि चेक रिपब्लिक से है और ये इंडिया में मुंबई में हेल्ड हुआ था और ये seventy first, okay, seventy first Miss World बनी है, तो सेवेंटी फर्स्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हमारे इंडिया में लास्ट कौन बनी थी अगर आता हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। मॉरिशस डे मनाया जाता है 12 मार्च को और हमारी जो प्रेसिडेंट साहिबा है द्रौपदी मुर्मू जी को बुलाया गया है एज अ चीफ गेस्ट और हर 12 मार्च को इनका डे होता है, ये सेलिब्रेट करते हैं। अगर बात करें मॉरिशस का तो इसकी कैपिटल पोर्ट, पोर्ट लुइस है और जो करेंसी है वो मॉरिशस रुपी है। Hello hope. No smoking day मनाया जाता है स्टूडेंट जो कि ईयर, ओके, तो यहाँ पर नो स्मोकिंग डे मनाया जाता है। Second Wednesday of March, हर सेकंड वेडनेसडे ऑफ मार्च को स्मोकिंग डे नहीं मनाया, मतलब कि आपने स्मोकिंग नहीं करना इसके मनाया जाता है। नेक्स्ट है international day for action for river जो कि 14 मार्च को मनाया जाता है। इस साल का थीम है water for all. World consumer right, जागो ग्राहक ग्रा, जागो आपने सुना ही होगा, उसकी कंज्यूमर राइट डे मनाया जाता है जो कि 15 मार्च को मनाया जाता है। इस साल का थीम है fair and responsive AI for consumer. Okay, Next I N M minister ने रिलीज किया है एक बुक जिसका नाम है इजराइल वॉर डायरी। लिखा किसने है? विशाल पांडे ने लिखा है। ओके, तो याद रखिएगा लिखा किसने है और रिलीज किसने किया है, ये बुक कैटेगरीज में इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंटरनेशनल वैक्सीनेशन डे और जिसको नेशनल इम्यूनाइजेशन डे 16 मार्च को ये इम्पॉर्टेंट है। इसके लिए हमारी कंट्री में एक स्कीम भी है, अगर मालूम होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। नेशनल आर्काइव्स डे मनाया जाता है और 134 फाउंडेशन डे 11 मार्च को मनाया गया है। इसमें जितने भी गवर्नमेंट की डॉक्यूमेंट्री होती हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ओके, डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होता है उसी के। ये life time of Subhash Chandra Bose के द्वारा मनाया जाता है इनके लाइफ टाइम पर। और इस साल का जो एग्जीबिशन जो लॉन्च हुआ उसका नाम है सुभाष अभिनंदन। ओके, अभिनंदन। हेलो सौरभ। अब इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स में देखेंगे कौन-कौन है। राजेंद्र प्रसाद गोयल जी ने एडिशनल चार्ज और chairman of MD NHPC limited को ज्वाइन किया है। अगर हम बात करें स्टूडेंट यहाँ पर अबाउट एनएचपीसी का, तो उसका फुल फॉर्म है national hydro electric electric power power corporation, जो कि मिनी रत्ना कैटेगरीज वन में आता है, पीएसयूज है, जो स्टैब्लिश हुआ था 1975 अंडर द कंपनीज एक्ट 1956 और इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? फरीदाबाद, हरियाणा में। अरुण गोयल ने जो इलेक्शन कमीशन का इन्होंने इसमें इस्तीफा दे दिया है और इसी की जगह बन गए हैं सुखवीर संधू और गणेश कुमार। एक्चुअली जो गणेश जी हैं, गणेश अरुण गोयल जी हैं, इन्होंने इस्तीफा दे दिया और दो पोजीशन वेकेंट था, दो पोजीशन पर सुखवीर संधू और गणेश कुमार जी अपॉइंट हुए हैं as a election commission chief. जो चीफ इलेक्शन कमीशन का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो सुखवीर सिंह संधू पंजाब से हैं और गणेश कुमार केरला से हैं। थोड़ा सा इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करते हैं। ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑन जनवरी 25 1950 को स्टैब्लिश हुआ और इसी दिन नेशनल वोटर डे ऑब्जर्व किया जाता है। ये पार्ट 15 आर्टिकल 324 329 से uh, के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आता है। इलेक्शन कमीशन पहले क्या था? सिंगल बॉडी कमीशन था, अब मल्टी मेंबर बॉडी हो गया है, जो कि अमेंडमेंट हुआ था 1989 में। अब यहाँ पर थ्री बॉडीज हैं जिसके नाम याद रखिएगा, थ्री मतलब कि थ्री में से चीफ जस्टिस जो इलेक्शन कमीशन है उनका नाम भी लिखिएगा मुझे, और दो जो हैं सुखवीर संधू और गणेश कुमार अपॉइंट हुए हैं इलेक्शन कमीशन के मेंबर्स। ओके, नेक्स्ट चलिए बात करते हैं Devendra Jhajharia Jhajharia become a new president para Olympic committee के। ये देवेंद्र झझरिया जो बने हैं न्यू प्रेसिडेंट बने हैं पैरा ओलंपिक कमेटी के इंडिया में। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। किशोर मकवाना जी ने अपॉइंट किया है charge of chairman of National Commission for Schedule Caste. जितने भी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे प्रॉब्लम्स रिलेटेड जो भी इश्यूज होता है उसको यहाँ पर देखते हैं। चेयरमैन किशोर मकवाना जी ने अज्यूम किया है। अगर बात करें student N, N C S C जो आता है वो आर्टिकल 338 में आता है, 338 में आता है और ये स्टैब्लिश हुआ था अगस्त 1978 को, बट अमेंडमेंट हुआ 89 अमेंडमेंट एक्ट 2003 में, और यहाँ पर जो शेड्यूल कास्ट है और शेड्यूल ट्राइब्स है उन दोनों को अलग कर दिया है। तो याद रखिएगा ये चेयरमैन शेड्यूल कास्ट के बने हैं, शेड्यूल ट्राइब्स के नहीं बने हैं, राइट। फिर सत्येंद्र कुमार, जो भी अगर आप स्टेट एग्जाम्स देते हो उसमें आपसे पूछ लेंगे, सत्येंद्र कुमार सिंह जी ने स्वर्ण किया है new Lokayukta of Madhya Pradesh, state exam के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अवार्ड्स में बात करेंगे, अवार्ड्स में ऑस्कर अवार्ड 2024 हेल्ड हुआ है और ये 2023 के लिए दिया गया है, जो कि 96 एकेडमिक अवार्ड है और इसमें जितने को मिला है, दिया किसके द्वारा जाता है, academic of motion picture art and science के द्वारा दिया जाता है, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट एक्टर जो है वो सिलियन मर्फी ओपनहाइमर से, best director Christopher Nolan Oppenheimer से, बेस्ट पिक्चर ओपनहाइमर से, best actress Emma Stone Poor Thing से, बेस्ट सपोर्टिंग जो एक्टर है रॉबर्ट डाउनी जूनियर ओपनहाइमर से, best supporting actress Da'Vine Joy जो कि होल्ड ओवर से मिला है, best song what was I made for, ये सारे इंपॉर्टेंट है, उसकी और एक सेपरेट वीडियोस भी बन गई हैं, वहां जाके आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट है रिकेन यामामोटो जापान को डिक्लेयर किया गया है 2024 Pritzker architecture prize, one of the architecture को ऑनर करने के लिए ये प्राइज दिया जाता है, प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज जो कि रिकेन यामामोटो को दिया गया है, जो कि जापान से है। साहित्य एकेडमिक अवार्ड 2023 दिया गया है, जो कि फील्ड लिटरेरी वर्क के लिए दिया जाता है और 24 लैंग्वेज के लिए दिया जाता है। 22 लैंग्वेज जो कि एक शेड्यूल में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है और दो और लैंग्वेज के लिए दिया जाता है, इंग्लिश और राजस्थानी के लिए दिया जाता है और ये 12 मार्च 1954 को स्टैब्लिश हुआ था। तो इस बार किसको मिला है, तो नीलम सरन गौर को बुक रेक्यूम इन रागा जानकी को मिला है और संजीव मुझे पहचानो के लिए हिंदी और इंग्लिश में दिया गया है। इसी प्रकार से मंजुला रामास्वामी को कन्फर किया गया है संगीत नाटक एकेडमिक अवार्ड, जो कि भारतनाट्यम के लिए इनको दिया गया है। ओके, अगर ये देखें कि संगीत नाटक एकेडमिक अवार्ड कब से दिया जा रहा है तो 28 जनवरी 1953 से दिया जा रहा है। ओके, नेक्स्ट है इंडियन राइटर अमिताभ घोष को अपॉइंट की अवार्ड दिया गया। Okay, awarded of prestigious Erasmus prize 2024 के लिए। इन्होंने बहुत अच्छा एक थीम दिया था, that is imaging in unthinkable. इसके लिए इनको एज अ जो प्रेस्टीजियस एरामिसिस अवार्ड दिया गया है 2024 के लिए। इन्होंने क्लाइमेट चेंज पर बहुत ज़्यादा काम किया है। नेक्स्ट हम गवर्नमेंट स्कीम्स में देखेंगे स्टूडेंट, यूनियन मिनिस्टर के द्वारा नेशनल नेशन वाइड में जल शक्ति अभियान के तहत catch the rain campaign launch किया गया है। अगर इसकी बात करें तो जल शक्ति लॉन्च हुआ है 2019 में, जल शक्ति अभियान। इसकी स्कीम्स भी मैंने दे दिया है, उसको कमेंट आप देख लीजिएगा, इसकी वीडियो सेपरेट वीडियोस भी है, जो कि इम्प्लीमेंट हुआ था 30 नवंबर 2024। ओके, इस कैंपेन कब से स्टार्ट इम्प्लीमेंटेड टिल 13 नवंबर 20, मतलब कि ये जो कैच द रेन है स्टूडेंट वो कब तक इम्प्लीमेंट करना है, 30 नवंबर 2024 तक। इस साल का जो थीम है वो नारी शक्ति से जल शक्ति के तहत है और ये बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट जो कैंपेन है उसके अंडर आती हैं। तो जितने भी हमारे रेन हैं उनको कैच करने के लिए ये अभियान लाया गया है अंडर द जल शक्ति अभियान। ओके, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट चल रहा है पोषण पखवाड़ा 2024, जो कि 9 से 23 मार्च के स्पेन में चलता है और ये 15 दिन का जो है डेज चलता है। इसको सेलिब्रेट किया जाता है पोषण माह। पोषण माह, पोषण माह सितंबर को होता है, लेकिन ये वीक है, वीक जो कि 9 से 23 मार्च तक चलता है। अंडर द पोषण अभियान जो कि नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 8 मार्च 2018 को लॉन्च हुआ था। पोषण की बात करें तो prime minister overreaching scheme for holistic nutrition के तहत इस साल का थीम है पोषण भी और पढ़ाई भी। ओके, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए नेशनल स्कीम, नेशनल न्यूज में अभी देखेंगे क्या क्या है। सी डबल ए इम्प्लीमेंट हो गया। C double A stand for citizen amendment act 2019, ये पास हो गया है दिसंबर 11 2009, जो कि अमेंड करेगा सिटीजन एक्ट 1955।
यहाँ पर जो नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज हैं जो कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए हैं, जो कि हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पार्शियन और क्रिश्चियन है, ये छह कम्युनिटीज हैं और इन कंट्री से आए हैं तो उनको सिटीजनशिप फास्ट ट्रैक पर सिटीजनशिप मिलेगा। वैसे ग्यारह मतलब कि अगर ग्यारह साल रहते हो तो आपको सिटीजनशिप मिलता है, लेकिन यहाँ पर इस अमेंडमेंट के थ्रू पाँच ईयर में भी जो कि थर्टी वन दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले आए हैं उनको राइट दे दिया जाएगा, सिटीजन इंडिया का राइट, सिटीजनशिप राइट दे दिया जाएगा। उनको कुछ डॉक्यूमेंट्स दिखाने हैं और उनको जो राइट मिला जाएगा, जो कि इम्प्लीमेंट नहीं होगा नॉर्थ ईस्ट के कंट्री स्टेट्स में, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में इम्प्लीमेंट नहीं होगा, ये याद रखिएगा। और इसको क्रिटिसाइज भी इसलिए किया जा रहा है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ थ्री कंट्रीज को दिया जा रहा है सिटीजन, और भी कंट्रीज को नहीं दिया जा रहा है, और यहाँ पर नॉन मुस्लिम को दिया जा रहा है, मुस्लिम को नहीं जा, दिया जा रहा है, और इस सब के लिए क्रिटिसिज्म भी है। चलिए अब हम बात करेंगे यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा शेरनी हेल्पलाइन जो है ये लॉन्च किया गया है। शेरनी का फुल फॉर्म है शी रिसर्च नेटवर्क इंडिया, जो कि लॉन्च हुआ है। बेसिकली इस पोर्टल पर जितने भी साइंस से रिलेटेड फीमेल है वो अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगी। अगर बात करें यूजीसी के चेयरमैन है M Jagdish Kumar. Okay, PM Modi ji ने फाउंडेशन स्टोन रखा है, फाउंडेशन स्टोन रखा है, अब तक बना नहीं है। थ्री सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट जो कि वर्थ ऑफ 1.25 ट्रिलियन का है। ओके, 1.25 ट्रिलियन का है और इसका कहाँ कहाँ पर ये प्रोजेक्ट बनाया जाएगा? Dholera special investigation region Gujarat, OSAT facility in Gujarat, और ओसेट का फुल फॉर्म है outsource semiconductor assembly and test facility Assam. तो दो गुजरात में बनेगा और एक असम मोरीगांव में बनेगा, तो ये याद रखिएगा। ICAR stand for Indian Council of Agriculture Research. CTCRI secure किया है पेटेंट। पेटेंट का मुझे बताइएगा कितने सालों के लिए पेटेंट मिलता है for the smart farming e crop okay devices से, मतलब कि यहाँ पर जो हमारी फार्मिंग होगी वो स्मार्ट टेक्नोलॉजी से होगी, मतलब कि आपके खेत में अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट, सॉइल की कितनी रिक्वायरमेंट है, कितना पानी चाहिए, कितनी फर्टिलाइजर चाहिए, उसके अकॉर्डिंग ये अच्छे से मेजरमेंट करके दिया जाएगा, जिसका नाम है ICAR, that is Central Tuber Crop Research Institute के द्वारा पेटेंट दिया गया है, इन्वेस्टिगेट किया गया है। यहाँ पर एग्रो जो होगी एग्रो के न्यूट्रिएंट्स, वाटर रिक्वायरमेंट जितने भी होंगे उसके अकॉर्डिंग दिया जाएगा। फिर पीएम सूरज पोर्टल लॉन्च हुआ है। पीएम सूरज का फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री सामाजिक उत्तम एंड रोजगार आधारित जन जन कल्याण। ओके, जन कल्याण ये पोर्टल लॉन्च हुआ है। वन लाख एंटरप्रेन्योर को यहाँ पर जो वल्नरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी है उनको प्रमोट किया जाएगा और इनके तरह उनको एंटरप्रेन्योर दिया जाएगा कि वो आके यहाँ पर करे। और ये याद रखिएगा पीएम सूरज है। ओके, नेक्स्ट है one nation one election launch हो गया है। यहाँ पर जो लॉन्च नहीं हुआ है, वन नेशन वन जो इलेक्शन है वो सबमिट किया गया है रिपोर्ट बाय द हमारे जो फॉर्मर प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। एक हाई लेवल कमेटी स्टैब्लिश किया गया और उसके हेड जो थे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद, वो इसको हेड कर रहे थे। और यहाँ पर वन नेशन वन इलेक्शन का मतलब क्या है स्टूडेंट, ये समझिएगा पहले। मतलब कि सारे स्टेट, सारी हमारी पूरे इंडिया में जो इलेक्शन होंगे वो साइमल्टेनियसली एक बार ही होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इसके अकॉर्डिंग जो हमारी इलेक्शंस होंगी वो एक साल होंगी, जो कि बोला जा रहा है 2019 जो होगा उनतीस, ओके, 2029 से होगा हमारी ये इलेक्शन। ये कितने, ये रिपोर्ट जो था वो 18,626 पेज का था और 191 डेज इसमें लगे। यहाँ पर साइमल्टेनियसली क्या होंगी, सारी जो इलेक्शंस होंगी लोकसभा, स्टेट असेंबलीज और जितने भी लोकल बॉडीज हैं, मतलब कि जब लोकसभा इलेक्शन होगा और स्टेट असेंबली इलेक्शन होंगे उसके 100 डेज बाद जो लोकल बॉडीज के इलेक्शन होंगे। ओके, तो simultaneously election of different level of bodies में और इसी के तहत one nation one election launch किया गया है। इसमें बहुत सारे लॉज जो हैं उनमें इम्प्लीमेंटेशन उसमें चेंज किया जाएगा। That is representative of people act 1950 and representative people act 1951 को इन सारे रिलेट होगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो आर्टिकल 82 यहाँ पर सिंक्रोनाइज बेसिस पर जो लोकसभा और स्टेट असेंबली में और जो भी न्यूली कॉन्स्टिट्यूट स्टेट असेंबली है उन सभी का जो लोकसभा के इलेक्शन जो एंड होंगे उसके बाद जो होगा वो एक साथ ही सभी के इलेक्शंस होंगे, ताकि हमारा टाइम भी बचेगा और हमारी मनी भी बचेगी। अगर आप बोलोगे नॉन कॉन्फिडेंस मोशन, मतलब अगर किसी भी स्टेट में सरकार गिर जाती है तो उसके दौरान क्या होगा, उसकी जो टेन्योर होगी, उसकी जो रिमेनिंग टाइम हो रहेगा उस तक होगा और फिर से उस स्टेट में क्या होंगे, इलेक्शंस होंगी, तो जिससे हमारा बहुत ज़्यादा। अब यहाँ पर जो आर्टिकल जो है स्टूडेंट, आर्टिकल 83 और आर्टिकल 174 इसमें अमेंडमेंट किया जाएगा और हाउस ऑफ, जो कि house of parliament state legislative पर प्रपोज किया जाएगा, राइट। इसमें जितने भी मेंबर्स थे उनके नाम है जो कि आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर इलेक्टोरल बॉन्ड्स जो थी उनकी डिटेल सबमिट नहीं कर दिया है एसबीआई ने। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इलेक्टोरल बॉन्ड किस किस ने दिया है उसका डाटा दिखाना था, आप सभी को मालूम है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा इलेक्टोरल बॉन्ड को क्या कर दिया, खराब, खत्म कर दिया गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी मान लीजिए कि आपको क्या करना है, पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन देना है, तो आप इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू दे सकते हैं। बेसिकली ये बॉन्ड होता है जो कि सर्टिफिकेट के फॉर्म में होता है। आप जाएंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आप डोनेट कर सकते हैं थ्रू इलेक्टोरल बॉन्ड, और आपका नाम क्या होगा वो, अ, एनोनिमस रखा जाएगा, छुपा करके रखा जाएगा, रिवील नहीं किया जाएगा इस प्रकार से। ओके, तो यहाँ पर एसबीआई ने क्या किया है, उनको डाटा रिलीज किया है कि इतने सालों में, ओके, इतने सालों में किस किस बॉडी ने पैसा दिया है इस प्रकार से। तो इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में पढ़ लेते हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हो, जो कि इम्प्लीमेंट हुआ था 2018 में। ये मल्टीपल मतलब 1000 और 1000 के मल्टीपल्स में इशू किया जाता है। ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया क्योंकि ये राइट टू इंफॉर्मेशन को वॉयलेट करता है। ओके, तो यहाँ पर डाटा एसबीआई के द्वारा सुप्रीम कोर्ट को डाटा दिया गया और जिससे पता चलता है कि 6000 करोड़ रुपया दिया गया है यहाँ पर, और सबसे ज्यादा जो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू दिया गया है that is future gaming and hotel services को दिया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, नीति आयोग ने वोकल फॉर लोकल इनिशिएटिव को किया है ताकि जो ग्रास रूट जो एंटरप्रेन्योर्स है, मतलब कि जिनका बेसिक बहुत इनिशियल लेवल पे जो क्राफ्टमैन है, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, उनको प्रमोट करने के लिए वोकल फॉर लोकल किया गया है। ये एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम्स के तहत किया जाएगा वोकल फॉर लोकल्स। ओके, तो यहाँ पर प्रमोट किया जाएगा ग्रास रूट एंटरप्रेन्योर्स, ये है। ओके, नेक्स्ट हम इंडेक्स में देखेंगे, बहुत सारे इंडेक्स में आया है। केरला ऐसा स्टेट है जहां पर हाईएस्ट पासपोर्ट जो है इश्यू होते हैं। अगर वुमेन की बात करें वो भी, अगर मेल और फीमेल की बात करें दोनों, अगर मेल की, सिर्फ मेल की बात करें तो सबसे ज्यादा यूपी में highest number of male passport जो होल्डर हैं। तो सबसे ज्यादा अगर स्टेट पूछते हैं जहां पर पासपोर्ट होल्डर हैं वो केरला है, और मेल और फीमेल दोनों, और सिर्फ मेल का पूछे तो यूपी है। India world second largest producer of mobile phone है, तो फर्स्ट कौन है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Methane emission from energy sector ने एक रिकॉर्ड हाई, मतलब कि बहुत ज़्यादा मीथेन जो है वो रिलीज हो रहा है और उसका रिपोर्ट जारी किया गया है आईईए रिपोर्ट के द्वारा। यहाँ पर आईईए जो है एक बॉडी है that is International Energy Agency. Okay, और यहाँ पर देखिए स्टूडेंट तो मीथेन किस किस से रिलीज होता है, एक तो वेटलैंड से रिलीज होता है, एग्रीकल्चर से बहुत ज्यादा रिलीज होता है, एनर्जी से, वेस्ट से, अदर से। और सबसे ज्यादा जो कंट्रीज रिलीज करती हैं that is China, United State और रशिया बहुत ज्यादा रिलीज करते हैं। तो अगर हम इंटरनेशनल एनर्जी, एनर्जी एजेंसी की बात करें तो ये फॉर्म हुआ था 1974 में और यहाँ पर 2007 में India as a associate member बन चुका है। और ये बहुत सारे रिपोर्ट पब्लिश करता है जैसे कि world energy outlook, world energy balance, तो इंपॉर्टेंट रखिएगा। हाईएस्ट एमिशन रिकॉर्ड किया गया है और ये 2/3 जो होती हैं एमिशन चाइना, यूनाइटेड स्टेट और रशिया के द्वारा किया जाता है। ओके, तो 2023 रिपोर्ट्स जारी हुई है, किस फैक्टर से रिलीज होता है सारी, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए इंडिया एचडीआई रिपोर्ट आया है, आप सभी ने देख लिया होगा, नहीं देखा तो समझिए। इंडिया ने 134 रैंक किया है इन एचडीआई। एचडीआई कौन करता है? तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ये रिलीज कर, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो कि रिलीज करता है UNDP, United Nation Development Programme. और हमारा जो रैंक है वो बेटर हुआ है अगर हम पिछले साल की बात करें। पिछले साल हमारा रैंक था 135 आउट ऑफ 191 कंट्रीज और अभी जो रैंक हुआ है 134 आउट ऑफ 193 कंट्रीज। ओके, और हमारी जो रेंज, रेंज स्टूडेंट 0 से 1 के बीच में दिया जाता है, तो हमारा जो है वो मिडल डेवलपमेंट कंट्री कैटेगरीज में है, point six six, point six four four हमारा रैंक है, 0 से 1 के बीच में रैंक दिया जाता है, तो हम मिडल डेवलपमेंट कंट्री में हैं। और यहाँ पर अगर थीम की बात करें तो ब्रेकिंग द ग्रिड लॉक जो है इस साल का थीम था। और सारी कंट्रीज की एक बार देख लेते हैं। चाइना ने रैंक किया 75, श्रीलंका ने रैंक किया 78, भूटान ने रैंक किया 125, बांग्लादेश ने 129, नेपाल ने 146 और पाकिस्तान, मतलब हमसे बेटर सारी कंट्रीज हैं एक्सेप्ट नेपाल और बांग्लादेश। एचडीआई आप स्टैटिक में पढ़ेंगे, 3 इंडिकेटर पर जो है वो देखा जाता है कि कितना है। और अगर हम बात करें स्टूडेंट तो 3 इंडिकेटर, लाइफ एक्सपेक्टेंसी हो, चाहे हमारा नेशनल इनकम हो या फिर लिटरेसी रेट हो, तीनों में हमने बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया है। ओके, ये बात है। फिर इंडिया का जेंडर इनइक्वालिटी इंडेक्स भी आया है इसी के साथ 108, 2022 के लिए। ओके, तो हमारा जो इसमें भी रैंक है 108 रैंक है, that is very important, 193 countries. और स्कोर की बात करें तो 434। अगर एच डी आई 3 इंडिकेटर पर रिलीज होता है तो हमारा इनइक्वालिटी इंडेक्स भी इसी 3 इंडिकेटर पर रिलीज होता है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, एम्पावरमेंट और लेबर मार्केट पर रिलीज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है India world largest arm importer है स्टूडेंट। इंडिया सबसे ज्यादा आर्म्स इंपोर्टर करता है और कहाँ से करता है? रशिया से बहुत ज्यादा करता है। अगर बात करें तो अगर 2014 और 18 के अकॉर्डिंग, अ, 19 और 23 की बात करें तो 4.7% हमारा जो इंपोर्ट है वो इंक्रीज हुआ है सबसे ज्यादा। कौन-कौन सी कंट्री हैं जो कि आर्म्स इंपोर्ट करती हैं? यू, यूएस से, फ्रांस, रशिया, चाइना, जर्मनी। हम सबसे ज़्यादा करते हैं रशिया से, फिर हम करते हैं फ्रांस से, फिर हम करते हैं यूएस से, सबसे ज़्यादा आर्म करते हैं। स्टेट में, स्टेट न्यूज़ में देखेंगे पीएम जी ने लॉन्च किया है महतारी बंदर योजना छत्तीसगढ़ में, इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो भी महिलाएँ 23 से 60 साल के, के एज में है तो उनको 1000 की रुपया दिया जाएगा थ्रू डीबीटी, डीबीटी मतलब डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। पीएम जी ने, अ, है इनऑग्रेट किया है सेला टनल जो कि कनेक्ट करेगा असम और अरुणाचल प्रदेश और चाइना, मतलब चाइना से चाइना के लिए ही है। पहले क्या होता, सब कुछ विजिबल होता था, हम जो भी, अ, ले रोड पर लेके जाते थे, लेके आते थे, तो चाइना से छुपाने के लिए हमने सेला टनल बनाया है। और सेला टनल जो कंस्ट्रक्ट किया गया है दैट इज बी आर ओ के द्वारा किया है, बॉर्डर रोड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और हाइट 13,000 फीट रोड के ऊपर है। और ये वर्ल्ड लार्जेस्ट बाई टनल, मतलब लो रोड पर जो लॉन्गेस्ट टनल है वो ये हाईएस्ट वर्ल्ड लार्जेस्ट है, तो याद रखिएगा 13,000 फीट पर है। ओके, जो कि कनेक्ट करेगा असम और अरुणाचल प्रदेश में। ये 2019 का इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया था और ये इनऑग्रेट कर दिया गया है। और ये जिस कंस्ट्रक्ट हुआ है कौन से मॉडल पर, तो न्यू ऑस्ट्रेलियन टनलिंग मेथड से ये कंस्ट्रक्ट हुआ है। पीएम जी ने लेड फाउंडेशन रखा है 2880 megawatt for the Dibang, Dibang multipurpose hydro electric project जो कि अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश में आपने देखा कि ये सेना टनल भी हुआ है और यहाँ पर multipurpose hydro electricity project megawatt इतना जो है फाउंडेशन स्टोन रखा गया है अरुणाचल प्रदेश में, तो ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है।
फिर आता है गौरसम खोरा फेस्टिवल मनाया जा रहा है कहाँ पर? तेवांग। तेवांग मतलब अरुणाचल प्रदेश में, जो कि 7 से 10 मार्च के बीच में ये फेस्टिवल मनाया जाएगा। तो अगर आपसे पूछते हैं गोरसाम खोरा फेस्टिवल कहाँ पर मनाया जाता है, तो अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। इंडिया ने गोल्डन लंगूर का जो पॉपुलेशन है वो एस्टिमेट किया है और ये इंक्रीज हो गया है, 7396 हो गया है। अगर बात करें तो गोल्डन लंगूर कहाँ पर पाए जाते हैं? मानस बायोस्फीयर रिजर्व्स में पाए जाते हैं। ये IUCN लिस्ट में थ्रेटन स्पीसीज, एंडेंजर्ड स्पीसीज में लिस्टेड है। ये world life protection act 1974 schedule first में आता है। ओके, बीजेपी नायब सिंह सैनी ने हरियाणा के न्यू चीफ मिनिस्टर बन बन गए हैं। नायब सिंह सैनी जो कि बीजेपी के ही है। अभी आप लोगों ने सुना होगा बीजेपी बीजेपी और जेजेबी जो अलायंस थी वो टूट गई है। उसके बाद बीजेपी का अपना उन्होंने रखा और उसके बाद नायब सिंह सैनी बने हैं नए सीएम ऑफ हरियाणा। लद्दाख डिमांड कर रहा है अपना स्टेटहुड। क्यों? क्योंकि वहां पर जो है वो यूटी है, लद्दाख यूटी है। तो बोलते हैं हम अपना, मेरा अपना एक स्टेट बना दो, क्योंकि हमने सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर नहीं इसको कंट्रोल करना। ऐसा क्यों? क्योंकि लद्दाख की खुद की बहुत सेंसिटिव कल्चर है और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इकोसिस्टम है, तो वो अपने अकॉर्डिंग डील करे, इसीलिए वो डिमांड कर रहे हैं statehood under the schedule six schedule. Okay, यहाँ पर वो डिमांड कर रहे हैं कि हमें स्टेटहुड दो लद्दाख का और हमें जो सेफ गार्ड दो अंडर शेड्यूल सिक्स। ओके, और रिजर्वेशन ऑफ जॉब भी दो और creation of separate parliamentary constitute Leh और कारगिल के लिए सेपरेट पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूट भी दो हमें। फिर बात करेंगे होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने लॉन्च किया है दिल्ली गो दिल्ली ग्रामोदय अभियान, विलेज को डेवलपमेंट के लिए 41 विलेज को डेवलप करने के लिए ये अभियान हुआ, जहां पर management, livelihood, health care, water management, efficient use ये सारा किया जाएगा। तमिलनाडु का first first robotic temple elephant, आपको पता होगा साउथ में मंदिरों के आगे जो एलिफेंट रहते हैं तो तमिलनाडु हो गया, लेकिन ये सेकंड स्टेट है। पहला स्टेट केरला है जहां पर रोबोटिक टेम्पल जो एलिफेंट्स होते हैं वो है। ओके, तो ये बाय द एनजीओ ये किया गया है। ओके, तो ये है तमिलनाडु सेकंड स्टेट है, केरला फर्स्ट स्टेट है।
असम ने डिसाइड किया है कि पोवी पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाई कर देंगे। ओके, असम ने डिमांड किया है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कर दिया है, खारिज कह दिया है। उन्होंने बोला नहीं, इसको डी नोटिफाई नहीं किया जाएगा, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डी नोटिफाई नहीं किया जाएगा। अब मैं आपको बात करूं तो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है स्टूडेंट असम में है और यहाँ पर जो आ, मतलब कि वन हॉर्न राइनोज जो हैं ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं आफ्टर काजीरंगा नेशनल पार्क। पहले बहुत सारे काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। सेकेंड लार्जेस्ट जो सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन जो है वो असम में पोबितोरा नेशनल सेंचुरी में पाए जाते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में पाए जाते हैं। और अगर बात करें तो हाईएस्ट अगर पॉपुलेशन के बेसिस पर देखें तो काजीरंगा है, और अगर डेंसिटी के बेस पर देखें तो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पर वन हॉर्न राइनोज बहुत ज्यादा है, जो कि रिवर ब्रह्मपुत्रा पर देखे जाते हैं। ओके, ये ब्रह्मपुत्रा पर है और सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया। अब बात करते हैं वन हॉर्न राइनो के बारे बारे में, तो ये वर्नएबल है क्योंकि ये जो वन हॉर्न है उसके लिए इसको प्रोटेक्ट किया जाता है wild life protection act 1974 schedule first में। फिर महाराष्ट्र के कैबिनेट ने अप्रूव किया है अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट से अहिल्या नगर डिस्ट्रिक्ट बनाने के लिए। ओके, तो अब अहमदनगर जो डिस्ट्रिक्ट था उसको अहिल्या नगर बना दिया गया है और जो अहिल्या बाई हैं उन्होंने रूल किया है और वो रूलर थी होलकर डायनेस्टी की, मराठा मालवा किंगडम की। ओके, ये है। फिर इंटरनेशनल न्यूज की बात करें स्टूडेंट तो उसमें सबसे ज्यादा इंडिया ने पैक्ट साइन किया है एफ्टा। एफ्टा क्या है student? European free trade association. जो भी कंट्री यूरोपियन यूनियन में नहीं आना चाहती हैं उन्होंने अपनी एसोसिएशन बना ली है, that is European free trade association. उसके दौरान इंडिया और एफ्टा ने क्या किया है, ज्वाइन किया है, डॉलर हंड्रेड मिलियन का कमिटमेंट किया है, हंड्रेड मिलियन का फ्री ट्रेड करेंगे एक दूसरे के लिए, तो ये पैक्ट साइन किया है विथ एफ्टा। ओके, इशक दार अपॉइंट हुए हैं पाकिस्तान के न्यू फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर। Palestinian president Mohammad Abbas appoint किए हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा को नेक्स्ट न्यू पीएम। ओके, तो पहले Mohammad Mustafa as a economic adviser थे, अब वो पीएम हो गए हैं पैलेस्टीनिया। ओके, ये।
स्पोर्ट न्यूज में बात करेंगे, वेस्ट वर्स्टेपन ने वॉन किया वॉन किया है, मतलब जीते हैं South Arabia Arabian Grand Prix. Okay, पहले इन कुछ दिन पहले ही ब्राहि ब्राहिन ग्रैंड प्रिक्स ये जीते थे, अब इन्होंने जीता है South Arabian Grand Prix. Okay, Santosh trophy जीता गया है सर्विस ने, जो कि बीट किया है गोवा को, और ये टाइटल फॉर सेवन टाइम, इन्होंने सेवन टाइम किया है 77 नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप में। 77 नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप हुआ जिसमें संतोष ट्रॉफी को जीता है सर्विस ने। ओके, नेक्स्ट सत्विक और चिराग जो कि बैडमिंटन खेलते हैं, उन्होंने जीता है French Open double title. Okay, next देखेंगे टीम इंडिया ने 26 मेडल्स को जीता है और उसमें से पाँच गोल्ड के हैं world youth world boxing cup में, और यहाँ पर निकिता को वैक्स बेस्ट बॉक्सर का टूर्नामेंट भी दिया गया। ओके, वैक्स बॉक्सर का टाइटल भी दिया गया है। रविंद्र जो है पहले यंगेस्ट, बिकम अ यंगेस्ट, मतलब यंगेस्ट, पहले नहीं यंगेस्ट, जो कि जीते हैं, एक टाइटल उनको मिला है सर रिचर्ड हेडली मेडल से, जो कि न्यूजीलैंड क्रिकेट देता है, क्रिकेट के फील्ड में न्यूजीलैंड देता है और इंट्रोड्यूस हुआ 2011 में। उसी के तहत रविंद्र जो है पहले यंगेस्ट, बिकम यंगेस्ट रेसिपेंट जो कि सर रिचर्ड हेडली मेडल से uh, किए हैं, ऑनर किए गए हैं। साइंस के न्यूज में देखेंगे Samudrayaan set to explore the ocean. Samudrayaan जो है वो ओशियन को एक्सप्लोर करने के लिए रेडी है बाय द 2025 तक। ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस की मैं आपको बताती हूँ, ये जो होगा समुद्रयान, ये डीप ओशन के बीच में जाएगा और स्टडी करेगा अबाउट इकोलॉजी के लिए। अब इंडिया तो गया है, इससे पहले USA, Russia, China, France, Japan भेज चुका है और उन्होंने सक्सेसफुली किया है डीप ओशियन क्रूड मिशन के थ्रू। तो हमारा भी है जिसमें हम three panel, okay, three personnel to six hundred, six thousand metre depth में जाएँगे और डीप स्टडी करेंगे हम ओशियन को। इंडिया ने फास्टेस्ट और इंडिजीनियस, इंडिजीनियस मतलब इंडिया में ही बना हुआ IP internet protocol MPLS router को लॉन्च किया है। MP, MPLS multi protocol level switching को लॉन्च किया है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट हम डिफेंस न्यूज में बात करेंगे, India USA मैरीटाइम सिक्योरिटी ने एक्सरसाइज किया है डी डिफेंडर, मतलब कि इंडिया का और यूएसए का जो मैरीटाइम है उन्होंने सी डिफेंडर 2020 को एक्सरसाइज करने के लिए अंडमान और निकोबार आइलैंड पर किया है ऑन नॉर्थ 9 मार्च को। ओके, मिशन दिव्यास्त्र, मिशन दिव्यास्त्र के तहत अग्नि 5 मिसाइल को यहाँ पर टेस्ट फायर किया गया। अगर मैं आपको बात करूँ तो अग्नि 5 मिसाइल इसमें से बहुत सारे 1 2 3, मतलब अग्नि 1, अग्नि 2, अग्नि 3, तो अग्नि 5 मिसाइल ये बहुत ज़्यादा बैलिस्टिक, मतलब कि बहुत ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल है और इंटर कॉन्टिनेंटल है और लैंड टू लैंड है, मतलब कि यहाँ पर एक लैंड से अगर हम आप उसको वॉर दोगे या फिर उसको मारोगे तो दूसरे लैंड पर वो जाके करेगा। और ये इंटर कॉन्टिनेंटल मतलब एक कॉन्टिनेंटल से निशाना डाल सकते हो दूसरे कॉन्टिनेंटल पे। तो यहाँ पर किसके थ्रू किया गया है, multi independently targeted warheads. Okay, ये है। इसमें से बहुत सारी कंट्री हैं जैसे कि यूएस, रशिया, चाइना, यूके, फ्रांस, इन सबने भी इस, इस, इसको किया हुआ है और इंडिया भी इसने कर दिया। इसमें छह हजार, ओके सॉरी पाँच हजार किलोमीटर तक, छह हजार नहीं पाँच हजार किलोमीटर तक इसका रेंज होगा, मतलब ये पाँच हजार किलोमीटर तक नश-, निशाना मार सकता है। ये integrated guide missile development programme के तहत, और ये किसका जो था, मतलब इन्होंने किसने सोचा था कि इतना अच्छा मिसाइल बनाएंगे, हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा बोला गया, ठीक है। अग्रय और अक्षय शिप लॉन्च हो गई हैं इंडियन नेवी में, जो कि यहाँ पर इस जो कि बनाया गया है गार्डन रीच शिप बिल्डर के द्वारा, गार्डन रीच शिप बिल्डर के द्वारा, और ये कोलकाता में लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेरेमनी हो रही है, ओके सेरेमनी हो गई है, लेकिन ये कमीशन नहीं हुआ है, ओके याद रखिएगा अभी लॉन्च हुआ है, कमीशन नहीं हुआ। आग्रे और अक्षय कहाँ पर, कोलकाता में। बिल्ड किसके द्वारा किया गया था, गार्डन रीच शिप बिल्डर के द्वारा। 77.6 मीटर लॉन्ग और 105 मीटर वाइड है ये। चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे स्टूडेंट। ओके, तो यहाँ पर हमने सारे न्यूज को कवर कर लिया, चाहे स्टेट हो, इंपॉर्टेंट डेट्स हो, ए टू जेड हमने कर लिया है, शॉर्ट में कर लिया ताकि आपको रिवीजन हो सके। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट न्यूज में मिलेंगे नए हमें important dates, important current affair. तो बने रहे आईबीटीएस के द्वारा। All the best everyone, thank you, thank you.